हेलो दोस्तों, नमस्कार। एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने परिवार Maths Vatika में। दोस्तों, मैं हूं रुपेश यादव और इस वीडियो में हम लोग मैथमेटिक्स के one of the most important topic discount यानी कि बट्टा को देखेंगे। तो आइए शुरू करते हैं आज के क्लास को। लगभग सारे कॉम्पिटेटिव एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो बहुत ही ध्यान से पूरा concept आप समझिएगा। बिल्कुल बेसिक से स्टार्ट करेंगे और एडवांस लेवल तक लेकर के हम आपको जाएंगे। सारे concept के साथ साथ आपको शॉर्टकट ट्रिक भी यहाँ पे बताया जाएगा। देखिएगा, discount का पहला और बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन है आपके सामने। यहाँ पे देखिए बोला क्या है, अंकित मूल्य। अंकित मूल्य को हम लोग बोलते हैं एमआरपी। एमआरपी का मतलब होता है मार्क्ड प्राइस या फिर मैक्सिमम रिटेल प्राइस। किसी भी वस्तु के ऊपर जो कीमत छपा हुआ रहता है उसी को हम लोग बोलते हैं अंकित मूल्य या फिर सूची मूल्य या फिर छपा मूल्य। अंग्रेजी में इसको एमआरपी बोलते हैं। तो अंकित मूल्य कितना है, बारह हज़ार रुपये है। आगे बोला है एक टेबल ग्यारह हज़ार रुपये में बेची जाती है। देखिए बारह हज़ार रुपया का टेबल है और बिका है कितना में, ग्यारह हज़ार रुपये में। हमें क्या बताना है, टेबल पर दी गई छूट की दर क्या होगी, छूट की दर बताना है, ठीक है, यानी discount प्रतिशत बताना है। Discount प्रतिशत कैसे निकालेंगे, हमें क्या बताना है इस क्वेश्चन में कि कितने प्रतिशत का छूट मिला। देखिएगा तरीका क्या होगा। सबसे पहले देखिए यहाँ पे वस्तु कितना का है, बारह हज़ार का, बिका है कितना में, ग्यारह हज़ार में, यानी छूट कितना का है, छूट है आपका एक हज़ार रुपये का। हमें छूट नहीं बताना है, प्रतिशत छूट बताना है। तो इस एक हज़ार रुपये का छूट कितने रुपए पे मिला है, बारह हज़ार रुपये पे। यानी बट्टा में हमेशा आपको क्या लिखना है, बट्टा में हमेशा आपको लिखना है अंकित मूल्य। जब भी प्रतिशत discount निकालना होगा, ठीक है, कितने प्रतिशत का छूट होगा इसको निकालना होगा, तो लिखना है ऊपर में छूट बट्टा अंकित मूल्य, और प्रतिशत में वैल्यू आपको चाहिए तो इसके लिए गुना करेंगे हम लोग सौ से। सोल्व करिए, आंसर आपका यहाँ से आ जाएगा। ट्रिपल जीरो से ट्रिपल जीरो जीरो कैंसिल, चार से काटेंगे तो यह वैल्यू आपका पच्चीस होगा और यह आपका तीन हो जाएगा। पच्चीस बट्टा तीन कितना होगा, आठ पूर्णांक एक बट्टा तीन। तो यहाँ पे discount कितने परसेंट का हो जाएगा, आठ पूर्णांक एक बट्टा तीन परसेंट का। विकल्प ए जो है वो आपका इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए मान लीजिए क्वेश्चन में ऐसे बोला होता कि किसी वस्तु का एमआरपी है पाँच सौ रुपये और यह वस्तु बिक रहा है तीन सौ रुपये में, ठीक है। वस्तु का एमआरपी कितना है पाँच सौ और बिकता है कितना में, तीन सौ में। कितने परसेंट का discount होगा, तो पाँच सौ का सामान तीन सौ में मिल रहा है, यानी दो सौ रुपये का discount. प्रतिशत discount निकालना है तो discount बट्टा में क्या लिखेंगे, एमआरपी लिखेंगे, और परसेंटेज के लिए हम क्या करेंगे, परसेंटेज के लिए हम लोग गुना करेंगे सौ से, सोल्व करेंगे, आंसर हमारा आ जाएगा। एक और टाइप से क्वेश्चन आपका पूछता है, इसको भी आप यहाँ पे समझ लीजिए। जैसे क्वेश्चन कभी-कभी ऐसे बोलेगा कि तीन शर्ट खरीदने पर, ठीक है, तीन शर्ट खरीदने पर क्या है ना कि दो शर्ट आपका फ्री में मिलता है, तो यहाँ पे कितने परसेंट का discount है, तीन शर्ट खरीदने पर दो शर्ट क्या है, फ्री है, तो कितने परसेंट का यहाँ पे discount है। यहाँ पे परसेंटेज discount कैसे निकालेंगे देखिएगा।
फ्री कितना है, दो शर्ट फ्री है, और बट्टा में एमआरपी, वस्तु वाले में एमआरपी कैसे निकालेंगे, तीन शर्ट पर दो शर्ट फ्री है, दोनों को जोड़ लीजिए, यही क्या हो जाएगा, यही आपका एमआरपी हो जाएगा। जब वस्तु के रूप में discount दे उस केस में देखिए ऐसे सोल्व करेंगे, तीन शर्ट पे दो शर्ट आपका फ्री है, यानी कि अंकित मूल्य कितना हो जाएगा पाँच, और discount कितना होगा दो, दो बट्टा पाँच गुना क्या करेंगे, गुना करेंगे सौ से, सोल्व करिए, यहाँ से आपका आंसर आ जाएगा। देखिएगा अगर पाँच से काटेंगे तो यहाँ बीस हो जाएगा, बीस गुना दो यानी कि कितने परसेंट का discount है, चालीस परसेंट का आपका discount है। क्वेश्चन में अगर ऐसे बोला जाए कि तीन वस्तु, सॉरी पाँच वस्तु खरीदने पर ना तीन वस्तु फ्री है, इसका मतलब कि discount कितना का, तीन का, एमआरपी कितना हो जाएगा पाँच और तीन आठ, तीन बट्टा आठ गुना क्या करेंगे हम लोग, सौ करेंगे। तो यह तो तरीका हमने आपको बताया कि प्रतिशत discount आप कैसे निकालिएगा, छूट आप कैसे निकालिएगा। आगे देखिए कुछ और टर्म को यहाँ पे हम लोग समझ लेते हैं। जैसा कि हमने आपको बताया कि अंकित मूल्य हो, सूची मूल्य हो, छपा मूल्य हो, इन सब का मतलब क्या होता है, एमआरपी होता है, जो किसी वस्तु के ऊपर कीमत छपा हुआ रहता है। और कोई भी दुकानदार जब भी discount देता है ना तो इसी एमआरपी पर ही यानी अंकित मूल्य पर ही discount देगा। वह जितना में वस्तु को खरीद के लाया है यानी जो उसका क्रय मूल्य होगा उस पर वह कभी discount नहीं देगा। वह discount कहाँ पे देगा, वह discount आपका हमेशा एमआरपी पे देता है यानी कि अंकित मूल्य पे देता है। और अंकित मूल्य पे discount के बावजूद भी उसको क्या होता है, उस दुकानदार को लाभ होता है। ठीक है, तो discount हमेशा किसके रिस्पेक्ट में कैलकुलेट करेंगे, एमआरपी के रिस्पेक्ट में। अच्छा, discount वास्तव में होता क्या है, जैसे मान लीजिए बोला जाए कि किसी वस्तु पर 10% का छूट है, ठीक है, कितने परसेंट का छूट है, 10% का छूट है। इसका मतलब क्या हुआ, 10% छूट का मतलब है कि वह वस्तु अब हमें 10% कम में मिलेगा, यानी जो भी उसका प्राइस होगा, मान लीजिए कि उस वस्तु का प्राइस यानी एमआरपी 300 है, अच्छा अगर हम 300 का 100% निकाल दे तो कितना होगा, 300 का 100%, 300 का 100% आपका 300 ही होगा। किसी भी नंबर का 100% अगर आप निकालिएगा तो वही नंबर आएगा, क्योंकि 100% का मतलब 100 बट्टा 100, 100 से 100 कैंसिल हो जाएगा, कितना आएगा, 300 ही आएगा। तो यहाँ पे जो हम आपको समझाना चाहते हैं उसको ध्यान से समझिएगा। किसी वस्तु का जो अंकित मूल्य है वह तीन सौ रुपये है और वह दस प्रतिशत छूट पे मिल रहा है, तो दस प्रतिशत छूट यानी दस प्रतिशत कम में, तो दस प्रतिशत कम का मतलब कि जो भी वस्तु का एमआरपी है उसके नब्बे प्रतिशत में ही वस्तु उपलब्ध है। सोल्व करिए, प्रतिशत से दो जीरो कैंसिल होगा क्योंकि प्रतिशत का मतलब बट्टा में सौ, तीस गुना नौ कितना होगा दो सौ सत्तर, यानी तीन सौ रुपये का वस्तु हमें कितना में मिल जाएगा, दो सौ सत्तर में मिल जाएगा। अगर कहीं बोला जाए कि भाई बीस प्रतिशत का छूट है, तो बीस प्रतिशत छूट का मतलब क्या होगा कि वस्तु का जो भी एमआरपी होगा उसके 80% में ही वस्तु आपका उपलब्ध हो जाएगा, 80% में ही वस्तु क्या होगा आपको मिल जाएगा। तीस प्रतिशत छूट का मतलब है कि वस्तु अपने एमआरपी के सत्तर प्रतिशत में ही आपको मिल जाएगा। तो हमने यहाँ पे आपको बताया छूट का मतलब, और छूट जब भी कैलकुलेट होगा तो किसके रिस्पेक्ट में कैलकुलेट होगा, एमआरपी के रिस्पेक्ट में कैलकुलेट होगा। तो एक एक चीज़ को आप बारीकी से अच्छी तरह से समझते हुए चलिए।
चलिए नंबर एक क्वेश्चन हो गया। अब नंबर दो क्वेश्चन यहाँ से देखेंगे हम लोग, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर दो देखते हैं, यहाँ पे आ चुका है, फिर बाकी के क्वेश्चन को हम लोग देखेंगे। यहाँ देखिए, यह भी आपका बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और अभी लगातार एग्जाम में इस तरह का क्वेश्चन पूछा जा रहा है। देखिएगा क्वेश्चन क्या है, बोला है एक कंपनी चार सौ रुपये के ट्रांजिस्टर, इस ट्रांजिस्टर का जो एमआरपी है वह कितना है, चार सौ रुपये है, दस प्रतिशत के बट्टे पर बेचता है, दस प्रतिशत के discount पर बेचता है। चार सौ रुपया का यह आपका ट्रांजिस्टर है और इसको बेचता है दस परसेंट के discount पे। लेकिन वह क्या किया कि बिक्री बढ़ाने के लिए अतिरिक्त बट्टा घोषित किया, जिससे ट्रांजिस्टर जो है वह तीन सौ बीस रुपये में बेचा जा सके। तो अतिरिक्त बट्टा ज्ञात कीजिए। ध्यान दीजिएगा क्वेश्चन में क्या है, अतिरिक्त बट्टा हमें बताना है, यानी कि सेकेंड discount बताना है। फर्स्ट discount तो हमें पता है कि एक discount दस परसेंट दे रहा था, लेकिन बिक्री बढ़ाने के लिए क्या किया कि वह एक अतिरिक्त छूट दिया है। तो हमें वही अतिरिक्त छूट बताना है, जो सेकेंड वाला discount है वह बताना है कि वस्तु का कीमत 400 से घट के कितना हो जाए, 320 हो जाए। वस्तु है कितने का, 400 का, और बिक रहा है कितने में, 320 में। कब, जब इस पे दो discount दिया गया। पहला discount तो पता है 10 परसेंट, दूसरा discount हमें बताना है। कैसे निकालेंगे सेकेंड discount, समझिएगा। सबसे पहली चीज, वस्तु का यहाँ पे देख लीजिए अंकित मूल्य कितना है, 400 है। पहला बार छूट कितना दिया गया, 10 परसेंट, तो चार, हाँ, दस परसेंट छूट के बाद यह वस्तु कितने में उपलब्ध था, अपने कीमत के 90 परसेंट में यह आपका उपलब्ध था, ठीक है। प्रतिशत से क्या होगा, दो जीरो कैंसिल हो जाएगा, नौ चौके छत्तीस यानी कि 360 में। तो 360 रुपये में यह वस्तु आपका बिक, बिक रहा था। कब, जब यह 10 परसेंट का discount दे रहा होगा। चार सौ रुपये का ट्रांजिस्टर दस परसेंट बट्टा पर, यानी चार सौ रुपये का ट्रांजिस्टर कितना में बिक रहा था, 360 में बिक रहा था। अब यह 360 में तो बिक रहा था पहले से, लेकिन अब इसको क्या किया है कि एक और इस पे discount दिया, और एक और discount के बाद अब यह वस्तु बेच रहा है कितना में, ट्रांजिस्टर कितना बेच रहा है, 320 में बेच रहा है। ध्यान रहे, अब यह ट्रांजिस्टर बिक रहा है 320 में, एक discount के बाद 360 हो गया था। अब हमें दूसरा discount पता करना है जिससे इसका कीमत 360 से घट के कितना हो जाए, 320 हो जाए। तो यही discount पता लगाना है जो आसानी से आप पता लगा सकते हैं। 360 का सामान 320 में बिक रहा है, यानी कि discount कितने का हो जाएगा, 40 रुपए का। बट्टा में एमआरपी कितना, 360, क्योंकि इस बार जो छूट आपको मिल रहा है ना 40 रुपए का, वह इस कीमत पे नहीं मिल रहा है, इस वाले कीमत पे मिल रहा है, ठीक है। तो 40 का छूट 360 पे, प्रतिशत के लिए हम क्या करेंगे, गुना करेंगे 100 से। इससे क्या निकलेगा, इससे निकलेगा discount नंबर दो। सेकेंड छूट हमें बताना था, अतिरिक्त छूट हमें इस क्वेश्चन में बताना था। सोल्व करिए, जीरो से जीरो कैंसिल, चार नवा छत्तीस, सौ बट्टा नौ, यानी ग्यारह पूर्णांक एक बट्टा नौ परसेंट। यह क्या है आपका, यह आपका सेकेंड discount है। तो जब भी क्वेश्चन में सेकेंड discount निकालना होगा आप यही तरीका अप्लाई करिएगा, आसानी से अपना आंसर निकाल सकते हैं। 400 का वस्तु था, 10 परसेंट छूट, तो सीधे हम कह सकते हैं कि उस वस्तु का कीमत तो 360 हो गया होगा, ठीक है, इसको देख के बता सकते हैं। अब 360 के बाद फिर से इसको 320 में बेचा गया है, इसका मतलब अब कितना discount, तो 40 रुपए का, कितना पे, 360 पे। परसेंटेज के लिए हम क्या करेंगे, गुना करेंगे 100 से।
ठीक है, चलिए, तो आपने यहाँ पे सिर्फ समझा है discount निकालना। अब आगे देख लीजिए, आगे के concept को अब अच्छी तरह से हम लोग समझते हैं यहाँ पे। ठीक है, चलिए एक सेकेंड, आगे देखिए। अब क्वेश्चन नंबर तीन हम लोग देखेंगे। यहाँ पे देखिएगा क्या है, बोला है दस प्रतिशत और बीस प्रतिशत के क्रमिक बट्टों के समतुल्य एक अकेला बट्टा क्या होगा। देखिए, एक तो होता है फ्लैट discount, यानी चालीस परसेंट छूट, तो पूरा वस्तु का जो भी एमआरपी होगा उस पर चालीस परसेंट छोड़ देगा। ठीक है, लेकिन कभी-कभी बट्टा इस तरीके से देगा कि दस प्रतिशत और बीस प्रतिशत क्रमिक बट्टा। अच्छा, क्रमिक बट्टा इसको बोलते हैं हम लोग successive discount. ठीक है, क्रमागत बट्टा बोले, क्रमिक बट्टा बोले, लगातार छूट बोले, इन सब का मतलब क्या होता है, successive discount. इसका मतलब यह हुआ कि वस्तु का जो भी एमआरपी होगा उस पर पहले दस परसेंट discount करेगा और दस परसेंट discount के बाद जो कीमत हुआ उस पर फिर से कितना discount करना है, बीस परसेंट discount करना है। तो आप इसको ऐसे मत जोड़ लीजिएगा कि दस परसेंट और बीस परसेंट यानी कि कुल मिला के तीस परसेंट discount. तीस परसेंट discount नहीं होगा, कितना discount होगा आइए इसको समझते हैं। ठीक है, बेसिक से भी समझेंगे, पहले इसका जो फॉर्मूला है उसको देख लेते हैं। तो जब भी दो क्रमिक बट्टा दे और उसके बराबर में एक समतुल्य बट्टा निकालना पड़े तो आप फॉर्मूला यूज करिएगा ए प्लस बी और यहाँ पे रहेगा माइनस, ध्यान रखिएगा ए बी बट्टा सौ, जहाँ ए के स्थान पर क्या लिखना है, पहला discount, बी के स्थान पर क्या लिखना है आपको, दूसरा discount. ठीक है, ए के स्थान पर पहला discount, बी के स्थान पर दूसरा discount, और यहाँ पे बीच में हमेशा चिन्ह क्या रहेगा, बीच में चिन्ह हमेशा आपका रहेगा माइनस का, यह चिन्ह आपका नहीं बदलना है। इस फॉर्मूला का उपयोग कब करना है, जब भी आपको दो क्रमिक बट्टा के बराबर में एक समतुल्य बट्टा निकालना पड़े। पूरे डिटेल में इस चीज को समझेंगे, पहले यहाँ पे निकाल लेते हैं। देखिए ए का वैल्यू क्या होगा, दस हो जाएगा, प्लस बी का वैल्यू क्या होगा, बीस हो जाएगा, माइनस ए बी, ए का वैल्यू दस, बी का वैल्यू बीस, तो दस गुना बीस, और बट्टा में क्या होगा, बट्टा में आपका सौ होगा। आइए इसका कैलकुलेशन हम लोग करते हैं। देखिएगा डबल जीरो से डबल जीरो कैंसिल हो जाएगा, यहाँ पे दस और बीस कितना है, तीस, और माइनस एक में दो से गुना करेंगे दो, दो बट्टा एक यानी कि दो, तीस माइनस दो कितना होगा, अट्ठाईस। कहने का यह मतलब है कि इन दोनों छूट के बदले दस परसेंट और बीस परसेंट के क्रमिक छूट के बदले एक समतुल्य छूट कितना हो जाएगा, अट्ठाईस परसेंट के बराबर। तो अगर किसी वस्तु पर दस प्रतिशत और बीस प्रतिशत का दो अलग-अलग छूट दिया जाए या फिर अट्ठाईस प्रतिशत का एक छूट दिया जाए, दोनों का मतलब क्या होगा, दोनों का मतलब सेम होगा, दोनों का वैल्यू आपका सेम होगा। कैसे सेम होगा समझिएगा, बेसिक से इसको समझते हैं। ठीक है, चलिए देखिएगा, बिल्कुल बेसिक से हम इन चीज़ों को समझते हैं। हम मान लेते हैं वस्तु का एमआरपी सौ रुपये, ठीक है, एमआरपी कितना मान लिए, सौ रुपये मान लिए। ध्यान रहे यह क्या है आपका, यह आपका एमआरपी है। अब इस पे पहला discount कितना है, दस परसेंट, तो दस परसेंट छूट के बाद यह वस्तु कितना मिलेगा, इसके एमआरपी के नब्बे परसेंट में। तो अब इस वस्तु का कीमत इतना हो गया। ठीक है, अब फिर से इस कीमत पर, अभी जो कीमत हो चुका है इस कीमत पर 20 प्रतिशत का छूट है, तो 20 परसेंट छूट के बाद यह वस्तु जो है अपने कीमत के कितने परसेंट में मिल जाएगा, 80 प्रतिशत में मिल जाएगा। अभी हम लोग क्या निकाल रहे हैं, यहाँ से हम लोग निकाल रहे हैं इसका विक्रय मूल्य। सौ रुपए का वस्तु है, एमआरपी वस्तु का कितना मान लिए, यह आपका एमआरपी हो गया वस्तु का, ठीक है, अंकित मूल्य हो गया, वस्तु का अंकित मूल्य सौ रुपए मान लिए। अब दस प्रतिशत छूट के बाद यह वस्तु अपने अंकित मूल्य के नब्बे परसेंट में बिकेगा और फिर इस पर बीस परसेंट का छूट, तो अब यह वस्तु अपने अंकित मूल्य के अस्सी परसेंट में बिकेगा, ठीक है। यहाँ से क्या निकलेगा, विक्रय मूल्य। डबल जीरो से पहले आप डबल जीरो कैंसिल करिए, दो जीरो यहाँ भी, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल करिए, कितना हो गया, बहत्तर रुपये हो गया। यानी वस्तु कितना का था, सौ रुपये का था, और यह बिकेगा कितना में, बहत्तर। इस मेथड से विक्रय मूल्य आता है, ध्यान रखिएगा। तो बिकेगा कितना में, बहत्तर, तो सौ का वस्तु बिक रहा है बहत्तर में, यानी discount कितने का हो गया, अट्ठाईस रुपए का। और सौ में जितने रुपए का छूट होगा उतना ही परसेंट का छूट हो जाएगा, तो कितने परसेंट का discount हो गया, अट्ठाईस परसेंट का discount हो गया, ठीक है। तो यह जो अट्ठाईस परसेंट discount आया है वह किसके लिए आया है, दस प्रतिशत और बीस प्रतिशत के दो क्रमिक बट्टा के बदले। तो हम ऐसे ना निकाल के इस तरीके से ही आसानी से निकाल लेंगे, यह कैलकुलेशन हम लोग मन ही मन कर सकते हैं। अच्छा यहाँ देखिए, यह तो आपका केवल दो successive discount पे लागू होगा, लेकिन इसका उपयोग करके आप जो है दो क्रमिक बट्टा दे, तीन क्रमिक बट्टा दे, चार क्रमिक बट्टा दे, सब के बदले में एक, एक समतुल बट्टा निकाल सकते हैं। लेकिन ध्यान रखिएगा एमआरपी हम लोग, यह एमआरपी हो जाएगा और जो यहाँ पे वैल्यू आएगा वह क्या होगा, विक्रय मूल्य। दस परसेंट छूट के बाद इतना में बिका, बीस परसेंट छूट के बाद इतना में बिका, तो यह विक्रय मूल्य है। तो सौ का वस्तु बहत्तर में बिका, यानी अट्ठाईस परसेंट का क्या होगा, discount होगा, ठीक है। चलिए, तो आपने यहाँ पे सीखा कि दो क्रमागत छूट के बदले में एक समतुल्य छूट कैसे निकालिएगा। फॉर्मूला हम लोग यूज करेंगे A plus B minus A B बट्टा सौ। अगर आपसे कहा जाए कि भाई तीस प्रतिशत और बीस प्रतिशत के दो क्रमिक छूट के बदले एक समतुल्य छूट बताइए, तो ए के जगह तीस, बी के जगह बीस, माइनस ए बी यानी तीस गुने बीस और बट्टा में क्या होगा, सौ होगा। कैलकुलेट करिए, आंसर आ जाएगा डबल जीरो से डबल जीरो कैंसिल, तीस और बीस कितना, पचास, माइनस तीन दूना छः, पचास में से छः माइनस करिए कितना होगा, चौवालीस। तो अगर किसी वस्तु पर तीस परसेंट और बीस परसेंट का दो क्रमिक छूट है, इसका मतलब है कि उस वस्तु पर कितने परसेंट का discount होगा, चौवालीस प्रतिशत का discount होगा, ठीक है। कई बार त्योहारी सीजन में इस तरीके से लिख दिया जाता है सत्तर परसेंट प्लस तीस परसेंट का छूट, तो आप, आप इसको ऐसे मत सोचिएगा कि सत्तर और तीस मिला के सौ परसेंट यानी कि पूरा पूरा सौ परसेंट छूट का मतलब है कि वस्तु फ्री में मिलेगा, तो वस्तु तो फ्री में मिलता नहीं है। सत्तर प्लस तीस का मतलब यह हुआ कि पूरे कीमत पे पहले सत्तर परसेंट छूट और सत्तर परसेंट छूट के बाद जो कीमत आया अब उस पे तीस परसेंट छूट, ठीक है। चलिए अब बढ़ते हैं आगे।
क्वेश्चन नंबर देखेंगे यहाँ पे हम लोग चार। यहाँ देखिए क्वेश्चन क्या है, यहाँ बोला है कि किसी वस्तु का मूल्य पहले तीस परसेंट बढ़ाया गया, ठीक है, मूल्य को क्या किया गया, पहले तीस परसेंट बढ़ाया गया, फिर उस पर दस परसेंट और दस परसेंट का दो क्रमा, क्रमिक बट्टा दिया गया, तो अंतिम अंतिम रूप से वस्तु का मूल्य क्या होगा। तो हम मान लेते हैं वस्तु का मूल्य सौ रुपये। ध्यान रखिएगा वस्तु का मूल्य कितना मान के चले हैं, सौ। अब सौ में जो चेंजेज आएगा, सौ से अगर वह, आ, मान अगर बड़ा आ गया इसका मतलब वृद्धि होगा, और सौ से मान अगर कम आया तो क्या होगा, कमी होगा। हमने एमआरपी कितना मान लिया, हमने एमआरपी मान लिया सौ। ध्यान रहे यह क्या है, एमआरपी यानी कि अंकित मूल्य है। ओके, अब किसी वस्तु का मूल्य पहले तीस परसेंट बढ़ाया गया, एक सेकेंड रुक जाइएगा, यह एमआरपी नहीं है, यह क्या है, वस्तु का आपका क्रय मूल्य है, क्योंकि यहाँ पे बोला क्या है, यहाँ पे बोला है क्वेश्चन में कि मूल्य तीस परसेंट बढ़ाया गया, तो मूल्य यानी क्रय मूल्य सौ रुपया माने। अब इसका मूल्य तीस परसेंट बढ़ाइए तो एक सौ तीस बट्टा सौ हो जाएगा, ठीक है। चलिए मूल्य इसका तीस परसेंट बढ़ा दिए, वस्तु है कितने का, सौ का, अब हो जाएगा कितना का, एक सौ तीस बट्टा सौ का। फिर क्या किया, इस पे दस परसेंट का discount, तो नब्बे बट्टा सौ का हो जाएगा, और फिर से इस पे दस परसेंट का discount यानी अब इसके नब्बे बट्टा सौ का हो जाएगा। यानी कि पहले अगर हम तीस परसेंट बढ़ा देंगे तो एक सौ तीस बट्टा सौ के बराबर होगा, फिर दस दस परसेंट दो बार discount करेंगे तो नब्बे बट्टा सौ और नब्बे बट्टा सौ के बराबर इस वस्तु का कीमत हो जाएगा। सोल्व करिए, सौ से तो सौ आपका कैंसिल हो जाएगा। उसी प्रकार से देखिए यहाँ पे डबल जीरो से डबल जीरो कैंसिल हो जाएगा, एक और जीरो से एक जीरो कैंसिल, एक जीरो यहाँ पे बचा है हमारे पास। सभी वैल्यू को आपस में गुना करिए। यहाँ पे आपका क्या है, इक्यासी गुने तेरह, तो इक्यासी में तेरह से गुना करेंगे तो तेरह एकम तेरह तीन हो जाएगा, ठीक है, हासिल एक बचेगा। आ, कितना है आपका इक्यासी गुने तेरह ना, नौ नमा इक्यासी गुने तेरह, तो तेरह एकम तेरह और एक सौ चार और एक एक सौ पाँच, यही तो होगा इसका गुणनफल एक सौ पाँच, तो दस सौ तिरपन, और बट्टा में क्या है, बट्टा में आपका यहाँ पे दस है, तो दस सौ तिरपन बट्टा दस, जब दस से भाग करिएगा तो एक अंक के बाद दशमलव यानी कि एक सौ पाँच दशमलव तीन, तो एक सौ पाँच दशमलव तीन रुपया कीमत हो गया कितने रुपए के वस्तु का, सौ रुपए के वस्तु का। तो सौ रुपए के वस्तु का कीमत एक सौ पाँच दशमलव तीन हो गया, यानी सौ से ज़्यादा है कि कम, ज़्यादा है। इसका मतलब कि अंतिम रूप से वस्तु का मूल्य क्या है, बढ़ जाता है, घटा नहीं है, बढ़ गया है। कितना बढ़ा है, सौ से एक सौ पाँच दशमलव तीन यानी कि पाँच दशमलव तीन प्रतिशत। कितना बढ़ा है, पाँच दशमलव तीन प्रतिशत। सौ से जितना ज़्यादा होगा उतना परसेंट की वृद्धि हो जाएगी, ठीक है। चलिए अब चलेंगे अगले क्वेश्चन में। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे हम लोग देखेंगे पाँच। नंबर पाँच क्वेश्चन देखिएगा क्या है। नंबर पाँच क्वेश्चन यहाँ पे बोला क्या है देखिएगा, बोला है पाँच सौ रुपये पर चालीस प्रतिशत का एक बट्टा और उतनी ही धनराशि पर तीस प्रतिशत और दस प्रतिशत के दो क्रमावार बट्टा के धनराशियों में क्या अंतर होगा। देखिए यहाँ पे बोला क्या है, चालीस प्रतिशत का अगर हम एक discount करें, या फिर हम 30 प्रतिशत और 10 प्रतिशत, तीस परसेंट और दस परसेंट का दो discount करें तो इन दोनों discount में जो है वह कितने रुपए का अंतर आएगा यह हमें बताना है। तो 40 परसेंट तो फ्लैट है। अब इन दोनों discount के बदले में एक discount कैसे निकालेंगे? देखिए 30 परसेंट और 10 परसेंट छूट के बदले में एक समतुल्य छूट A plus B minus A B बट्टा सौ आसानी से निकाल सकते हैं। इन दोनों छूट के बदले में एक छूट तो यही होगा, डबल जीरो से डबल जीरो कैंसिल, तीस और दस कितना चालीस, चालीस में से तीन माइनस करिए कितना होगा सैंतीस। तो तीस प्रतिशत और दस परसेंट के दो क्रमिक छूट का मतलब है कि वास्तव में छूट कितना का मिलेगा, वास्तव में छूट आपका मिलेगा सैंतीस परसेंट। इतना कैलकुलेशन आप मन ही मन कर सकते हैं। जबकि फ्लैट छूट हो रहा था तो कितना था, चालीस परसेंट था। तो हमें क्या बताना था कि चालीस प्रतिशत का एक बट्टा और उतनी ही धनराशि पर तीस परसेंट और दस परसेंट दो क्रमावाट बट्टों की धनराशि में अंतर, तो तीस दस का मतलब सैंतीस, तो चालीस परसेंट है या तीन सैंतीस परसेंट है, कितने परसेंट का अंतर आया, डिफरेंस कितने परसेंट का आया, तीन परसेंट का। तो तीन परसेंट निकाल लीजिए, यानी कि जो भी यहाँ पे आपका कीमत है वस्तु का उसके तीन प्रतिशत के बराबर ही मूल्य में अंतर आएगा। प्रतिशत से डबल जीरो कैंसिल, पाँच दिया पंद्रह, यानी कि पंद्रह रुपए का अंतर मूल्य में आएगा। चालीस और सैंतीस यानी तीन परसेंट ही, तो जो भी वस्तु का कीमत है ना उसके तीन परसेंट के बराबर ही आपका अंतर यहाँ पे आएगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चन में चलते हैं। नंबर क्वेश्चन नंबर यहाँ पे आपका होगा छः। देखिएगा यहाँ पे क्या बोला है, यह बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इस तरह का कई क्वेश्चन हम लोग करेंगे। इसी मेथड पे आधारित जो कई क्वेश्चन हैं उन सभी को देखेंगे और हम लोग देखेंगे इसका शॉर्टकट ट्रिक। गौर से समझिएगा क्या है। बोला है किसी वस्तु का अंकित मूल्य पार पाँच हजार रुपये है, अंकित मूल्य दे रखा है यानी कि एमआरपी दे रखा है, इसको छोड़िए आगे बढ़िए। बोला क्या है कि दुकानदार पाँच प्रतिशत का छूट देता है फिर भी वह पच्चीस प्रतिशत लाभ कमाता है। ऐसा बहुत सारा क्वेश्चन आपको मिलेगा कि इतने परसेंट का discount करने के बाद भी इतने परसेंट का लाभ होता है। ठीक है, तो ऐसे क्वेश्चन में आपको क्या करना है कि ऐसे क्वेश्चन में आपको निकल जाता है वस्तु के क्रय मूल्य, शॉर्टकट ट्रिक देखिए क्या है, वस्तु के क्रय मूल्य और इसके अंकित मूल्य यानी एमआरपी का रेशियो यहां से निकल जाता है। ठीक है, क्या निकल जाएगा, क्रय मूल्य और एमआरपी का रेशियो कैसे निकलेगा देखिएगा। बोला क्या है, पांच प्रतिशत छूट, तो पांच परसेंट छूट का मतलब कितना होगा, पंचानवे रुपए हो जाएगा, यह आपका क्रय मूल्य हो जाएगा। और 25 परसेंट लाभ, 25 परसेंट लाभ का मतलब क्या होगा, 125, 25 परसेंट लाभ यानी 25 बढ़ा देना है, 5 परसेंट छूट यानी कि 5 घटा देना है, यह क्या हो जाएगा, क्रय मूल्य हो जाएगा। और यह क्या हो जाएगा, एमआरपी हो जाएगा यानी कि अंकित मूल्य हो जाएगा। ऐसे क्वेश्चन में शॉर्टकट ट्रिक क्या है आपका, क्रय मूल्य और अंकित मूल्य में अनुपात निकालने का। ध्यान रखिएगा यह क्या है आपका क्रय मूल्य और यह क्या है अंकित मूल्य। अब इसको सोल्व करिए, अगर पाँच से काटते हैं ना तो उन्नीस पंचे पंचानवे होगा और पाँच से काटते हैं तो पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस हो जाएगा। एमआरपी कितना? पच्चीस। क्रय मूल्य कितना? उन्नीस अनुपात में। अब क्वेश्चन में देखिए दे क्या रखा है, जो दे रखा होगा उससे करेंगे भाग। तो अंकित मूल्य पाँच हजार, हमारे पास अंकित मूल्य कितना है? पच्चीस, यानी पाँच हजार जो है वो आपका किसका किसका मान है? पच्चीस यूनिट का मान है, क्योंकि यह भी अंकित मूल्य और यह भी क्या है हमारा अंकित मूल्य है। तो जो देगा उससे करना है भाग। वस्तु का क्रय मूल्य पूछा है यानी कि अनुपात उन्नीस का मान, तो उन्नीस से हम क्या करेंगे? गुना करेंगे। बस इसको सोल्व करिए, आंसर आपका आ जाएगा। जो देगा उससे करना है भाग और इसका मान पूछेगा उससे करना है गुना। एमआरपी है कितना? अनुपात पच्चीस, जबकि दे रखा है पाँच हज़ार, तो अनुपात पच्चीस का वैल्यू पाँच हज़ार, तो एक का वैल्यू पाँच हज़ार बट्टा पच्चीस। अनुपात एक का वैल्यू कैसे निकालते हैं? जो रियल वैल्यू होगा उसको ऊपर और इसी का जो अनुपातिक मान होगा उसको रखेंगे नीचे, इससे अनुपात एक का मान निकलेगा। तरीका आपको क्या ध्यान रखना है कि जिसका मान पूछेगा, जिसका मान देगा उससे भाग और जिसका मान पूछेगा उससे गुना। क्रय मूल्य पूछा है तो क्रय मूल्य से गुना। पच्चीस से काटिए, पच्चीस दूना पचास, दो सौ, दो सौ गुने उन्नीस सौ कितना हो जाएगा? अड़तीस सौ। तो अड़तीस सौ रुपये जो है वो आपका क्या होगा? अड़तीस सौ रुपये इस वस्तु का यहाँ पे क्रय मूल्य हो जाएगा। मान लीजिए कि वस्तु का क्रय मूल्य दे रखा होता अड़तीस सौ, ठीक है, क्वेश्चन में क्या दे रखा होता? क्रय मूल्य अड़तीस सौ, तो अड़तीस सौ कितना यूनिट का मान होता? उन्नीस यूनिट का, तो उन्नीस से भाग करिए एक यूनिट का मान। पूछता आपसे एमआरपी यानी पच्चीस यूनिट का मान, तो हम कितना से गुना करते? पच्चीस से गुना करते, ठीक है। जिसका मान देगा उससे भाग और जिसका मान पूछेगा उससे गुना। और यह आपका क्या है? यह आपका शॉर्टकट ट्रिक है क्रय मूल्य और अंकित मूल्य में अनुपात निकालने का। अभी इसके ऊपर आधारित कई क्वेश्चंस हम लोग देखेंगे। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन में। क्वेश्चन नंबर देखिएगा यहाँ पे क्या है। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे आपका सात है। बोला है एक व्यापारी अंकित मूल्य पर दस प्रतिशत छूट देता है और सत्रह प्रतिशत लाभ कमाता है। देखिए इस बार भी क्वेश्चन में क्या निकल जाएगा? क्रय मूल्य और अंकित मूल्य, इसका रेशियो निकल जाएगा। देखिए रेशियो क्या होगा? दस परसेंट छूट यानी कि नब्बे, और इस पे क्या होता है इसको सत्रह परसेंट का लाभ यानी कि एक सौ सत्रह। बस इतना ही करना है, इससे अंकित मूल्य और इसका अनुपात निकल जाएगा, इससे क्रय मूल्य और अंकित मूल्य का अनुपात निकल जाएगा। आप चाहे तो इसको काट सकते हैं या फिर इस पे भी आप क्वेश्चन को सोल्व कर सकते हैं, ठीक है। चलिए नौ से यह वैल्यू कट रहा है तो नौ से काटिए नौ दहाई नब्बे, और नौ से काटिए नौ एकम नौ, और यहाँ पे क्या बचेगा? नौ तिया सत्ताईस, दस अनुपात तेरह। हमें क्या बताना है कि क्रय मूल्य कितना अधिक कमाने हेतु वह वस्तु पर क्रय मूल्य से कितना अधिक अंकित मूल्य अंकित करता है, यानी कितना प्रतिशत अधिक। हमें क्या बताना है दरअसल इस क्वेश्चन में कि जो अंकित मूल्य है ना वह क्रय मूल्य से कितना प्रतिशत अधिक है। क्या बताना है? अंकित मूल्य क्रय मूल्य से कितना परसेंट अधिक है। तो अंकित मूल्य देखिए क्रय मूल्य से अधिक कितना है? तीन। कितना से अधिक है? दस से। प्रतिशत के लिए गुना करेंगे सौ से। कितना प्रतिशत अधिक है हम लोग ऐसे ही निकालेंगे ना, यह वाला वैल्यू इससे अधिक कितना है? तीन। किससे अधिक है? इससे, जिससे अधिक या कम होगा उसको बट्टा में लिखना है। जीरो से जीरो कैंसिल, दस गुना तीन यानी कि तीस प्रतिशत अधिक है। जो अंकित मूल्य है ना वो आपका क्रय मूल्य से कितना अधिक है, तीस परसेंट अधिक है। वही मेथड हम लोग, वही ट्रिक हम लोग उपयोग किए हैं जो पीछे के क्वेश्चन में, और भी इस तरह का क्वेश्चन अभी हम लोग देखेंगे। नंबर आठ क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आठ यहाँ पे देखिएगा क्या है। बोला किसी वस्तु का मूल्य कितना प्रतिशत बढ़ा के अंकित किया जाए कि अंकित मूल्य पर 20 प्रतिशत और 10 प्रतिशत के क्रमिक छूट के बाद भी 8 प्रतिशत का लाभ हो। गौर से देखिएगा, 20 प्रतिशत और 10 प्रतिशत छूट के बाद भी कितना का लाभ हो, 8 प्रतिशत का लाभ हो। तो क्या इन दोनों छूट के बदले में एक क्रमिक छूट आप बता सकते हैं? हाँ सर बता सकते हैं। इन दोनों छूट का मतलब हो जाएगा 28 परसेंट का discount. निकाल लीजिए क्रमिक छूट, दो क्रमिक छूट के बदले एक समतुल्य छूट, A plus B minus A B बट्टा सौ, बीस और दस तीस, तीस माइनस बीस गुने दो यानी दो, क्योंकि बट्टा में सौ है तो कटेगा, तीस माइनस दो अट्ठाईस, अट्ठाईस परसेंट। दो क्रमिक छूट के बदले एक समतुल्य छूट तो निकाल सकते हैं। अब क्वेश्चन क्या हुआ कि 28 प्रतिशत छूट देने के बाद 8 परसेंट का लाभ, तो फिर से आप क्या कर सकते हैं, फिर से आप क्रय मूल्य में और अंकित मूल्य में यानी कि एमआरपी में रेशियो निकाल सकते हैं। कितना का discount दिया है, 28 परसेंट, तो 28 परसेंट discount यानी 100 माइनस अट्ठाईस बहत्तर, ठीक है। चलिए, और 8 परसेंट का लाभ होता है मतलब कि 108, काटिए वैल्यू अगर कट रहा होगा 36 से काटिए, 36 दूना बहत्तर और 36 त्रिक 108, एमआरपी कितना तीन, क्रय मूल्य कितना दो। बोला क्या था कि किसी वस्तु का मूल्य कितना परसेंट बढ़ा के अंकित करे। देखिए कितना परसेंट यानी कि क्रय मूल्य से कितना ज्यादा एमआरपी, क्रय मूल्य से कितना ज्यादा अंकित मूल्य अंकित करे कि इसको 8 परसेंट का लाभ हो। तो कितना अंकित करना पड़ेगा, तीन, किसके बजाय, दो के बजाय, तो कितना ज्यादा, एक ज्यादा। देखिए क्रय मूल्य इतना है, अंकित करना पड़ेगा तीन, कितना ज्यादा एक, कितना से दो से, प्रतिशत के लिए गुना करेंगे सौ। बिल्कुल सिमिलर क्वेश्चन है लेकिन भाषा यहाँ पे डिफरेंट है। दो से काटिए कितना हो जाएगा पचास, आंसर हमारा इस क्वेश्चन का हो जाएगा पचास परसेंट, यानी कि पचास परसेंट अंकित मूल्य जो है वह आपका क्रय मूल्य से बढ़ा के अंकित करना होगा। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन में। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे आपका क्या होगा, नंबर आठ हो चुका है ना, नंबर नौ क्वेश्चन होगा, लग रहा है नंबरिंग गड़बड़ा गया है, चलिए कोई बात नहीं। नंबर नौ यहाँ पे क्या बोला है, बाईस प्रतिशत छूट देने के बाद भी सत्रह परसेंट का लाभ, बाईस प्रतिशत छूट देने के बाद भी, तो बाईस परसेंट छूट का मतलब क्या हो जाएगा अठहत्तर, ठीक है, क्रय मूल्य कितना हो जाएगा अठहत्तर, और एमआरपी क्या हो जाएगा, एमआरपी देखिए क्या हुआ, क्या बोला है, सत्रह परसेंट का लाभ यानी कि एक सौ सत्रह। सोल्व कर लीजिए, आंसर यहाँ से आपका आ जाएगा। बाईस प्रतिशत छूट देने के बाद भी सत्रह परसेंट लाभ होता है। किसी वस्तु का अंकित मूल्य उसके क्रय मूल्य से कितना अधिक होना चाहिए, बस आसानी से यहाँ पे निकाल लेना है वैल्यू। ठीक है, यह वैल्यू अगर कट रहा होगा तो इसको काटिए, सात आठ पंद्रह है ना, तीन से अगर हम इसको काटते हैं तो छब्बीस, और अगर तीन से इसको काटते हैं, काट ही लीजिए, वैल्यू छोटा हो जाएगा। तीन से अगर काटते हैं तो तीन दूना छः और तीन छक्के अट्ठारह, और तीन से काटते हैं तो तीन तिया नौ और तीन नवा सत्ताईस, तेरह से भी कट जाएगा, नहीं छब्बीस से सीधे कट रहा था, तेरह दूना छब्बीस और तेरह तिया उनचालीस। तो यहाँ पे यह आएगा वैल्यू कितना, दो, और यह वैल्यू कितना, यह वैल्यू आपका आ जाएगा तीन, ठीक है। पहले हम तीन से काटेंगे और फिर हम तेरह से काटेंगे, उनचालीस गुना अठहत्तर और उनचालीस गुना तीन हो जाएगा एक सौ सत्रह, दो अनुपात तीन। हमें क्या बताना है, यह वैल्यू इससे कितना परसेंट अधिक है, एक अधिक है, कितना से, दो से। बिल्कुल सेम क्वेश्चन है, बस आपका क्या है, भाषा अलग है। आंसर हमारा क्या हो जाएगा, पचास परसेंट। विकल्प ए जो है वो आपका इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। चलिए बढ़िए क्वेश्चन नंबर दस। यहाँ पे देखिएगा क्या बोला है, बोला है किसी वस्तु पर लागत मूल्य, किसी वस्तु का लागत मूल्य एक हज़ार है, ठीक है, कॉस्ट प्राइस है यह, उस वस्तु पर कितना मूल्य अंकित किया जाना चाहिए कि अंकित मूल्य पर 20 प्रतिशत और 30 प्रतिशत के क्रमिक बट्टा के बाद भी, क्रमिक छूट के बाद भी 12 परसेंट का लाभ हो। इतने छूट के बाद इतने परसेंट का लाभ। तो ऐसे क्वेश्चन में आपको क्या निकाल लेना है फटाफट से, क्रय मूल्य और एमआरपी का अनुपात। तो आइए क्रय मूल्य और एमआरपी का अनुपात हम निकालते हैं। अच्छा, इन दोनों छूट के बदले में एक समतुल्य छूट कैसे निकालिएगा, A plus B minus A B बट्टा सौ, तो बीस प्लस तीस माइनस क्या हो जाएगा, बीस गुने तीस बट्टा सौ। यह काम आपको मन ही मन कर लेना है, ठीक है। चलिए सोल्व करिए, डबल जीरो से डबल जीरो कैंसिल, बीस और तीस पचास, पचास में से छः माइनस करेंगे चौवालीस। तो बीस परसेंट और तीस परसेंट छूट का मतलब है कि चौवालीस परसेंट छूट। तो चौवालीस प्रतिशत छूट का मतलब है कि वस्तु कितना में मिल जाएगा आपको, वस्तु का क्रय मूल्य कितना हो जाएगा, चौवालीस कम तो सौ माइनस चौवालीस यानी कि छप्पन, और बारह परसेंट लाभ भी चाहिए मतलब कि एक सौ बारह। बस क्वेश्चन हमारा हो गया सोल्व, छप्पन दूना एक सौ बारह, छप्पन एकम छप्पन, छप्पन दूना एक सौ बारह हो जाएगा। आगे देखिए क्वेश्चन में क्या बोला है, अब हमें इस क्वेश्चन में बताना है कि लागत मूल्य एक हज़ार है तो उसका अंकित मूल्य क्या होगा। लागत मूल्य एक हज़ार, लागत मूल्य यानी क्रय मूल्य, क्रय मूल्य एक हज़ार है तो एक हज़ार जो है वह कितने अनुपात का मान है। यहाँ देखिए लागत मूल्य कितना है, एक अनुपात का मान है, तो एक से कर लीजिए भाग, और निकालना क्या है, अंकित मूल्य यानी एमआरपी अनुपात दो का मान, तो दो से कर लीजिए गुना। बस क्वेश्चन आपका हो गया सोल्व। दो हज़ार रुपये क्या होगा इस वस्तु का आपका, दो हज़ार रुपये इस वस्तु का आपका एमआरपी यानी कि अंकित मूल्य हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, नंबर यहाँ पे होगा आपका ग्यारह। नंबर ग्यारह क्वेश्चन क्या है देखिएगा, बोला है एक वस्तु पर दस प्रतिशत छूट देने पर छत्तीस सौ रुपये में बेचा गया, पंद्रह प्रतिशत छूट हो तो वस्तु का विक्रय मूल्य क्या होगा। गौर से देखिएगा, छत्तीस सौ रुपये में कब बेचा गया, जब इस पे छूट दिया गया दस परसेंट, दस परसेंट छूट यानी कि यह नब्बे परसेंट का मान है, ठीक है।
पंद्रह परसेंट छूट यानी कि सौ माइनस पंद्रह हमें कितने परसेंट का मान निकालना है? पचासी परसेंट का। दस प्रतिशत छूट के बाद छत्तीस सौ में बिका, यानी छत्तीस सौ नब्बे परसेंट का मान है। पंद्रह प्रतिशत छूट चाहिए यानी कि पचासी परसेंट का मान चाहिए। सोल्व करिए, नौ चौके छत्तीस चालीस हो जाएगा। पचासी गुने चालीस, जीरो है तो जीरो आ जाएगा, पाँच चौके बीस जीरो दो, आठ चौके बत्तीस और दो चौंतीस, चौंतीस सौ रुपये आपका इस क्वेश्चन का क्या होगा, सही आंसर हो जाएगा। दस प्रतिशत छूट यानी कि नब्बे परसेंट, पंद्रह परसेंट छूट यानी कि पचासी परसेंट, तो नब्बे परसेंट का मान दिया है और पचासी परसेंट का मान हम लोगों से पूछा है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर यहाँ पे देख लीजिए आप बारह। नंबर बारह क्वेश्चन क्या है, यहाँ बोला है कि एक व्यापारी अपने सामान पर क्रयमूल्य से 20 प्रतिशत ज़्यादा कीमत अंकित करता है और फिर 5 परसेंट का छूट देता है, तो अंतिम प्राप्त लाभ प्रतिशत कितना होगा। देखिए यहाँ पे क्वेश्चन में क्या बोला है ना कि 20 प्रतिशत ज़्यादा कीमत अंकित करता है और फिर 5 परसेंट discount करता है, तो यहाँ पे लगा देंगे हम लोग ए बी फॉर्मूला। पहले वस्तु का कीमत 20 परसेंट बढ़ा दिया और फिर क्या किया, फिर वह 5 परसेंट का छूट दे दिया, तो प्लस माइनस यहाँ पे क्या होगा, माइनस बीस गुना पाँच और बट्टा में क्या लिखेंगे, बट्टा में लिखेंगे सौ। सोल्व करिए आंसर आपका आ जाएगा। देखिएगा यहाँ भी सौ है, यह भी सौ है, सौ से सौ कैंसिल कितना बार में, एक बार में। बीस माइनस पाँच कितना होगा, पंद्रह, पंद्रह माइनस एक कितना होगा, चौदह, यानी कि चौदह प्रतिशत का क्या होगा, प्लस में आया है, यानी चौदह परसेंट का क्या होगा, लाभ होगा, माइनस में आता तो हानि। यह क्या है आपका ए बी फॉर्मूला है, ठीक है, discount वाला नहीं है, यह क्या है, A B formula. A B formula का उपयोग हम लोग कब करते हैं, दो कंटिन्यू घटना का परिणाम निकालने के लिए। और दो कंटिन्यू घटना क्या कहलाता है कि जब एक ही वस्तु का कीमत पहले बढ़ाएँ और फिर घटाएँ परसेंटेज में, या दोनों बार बढ़ाएँ या दोनों बार घटाएँ परसेंटेज में, उस केस में जो फाइनल परिणाम है उसको निकालने के लिए हम लोग ए बी फॉर्मूला लगाते हैं। ए बी फॉर्मूला का स्टैंडर्ड फॉर्म होता है ए प्लस बी जोड़ ए बी बट्टा सौ। लेकिन इसमें एक चीज़ ध्यान रखना होता है कि अगर वृद्धि होगा तो प्लस और कमी होगा तो माइनस, ठीक है। और साथ में यह वाला जो चिन्ह है वह ए और बी दोनों के चिन्ह का गुणनफल है, क्योंकि ए बी ए गुना बी का चिन्ह है तो ए और बी दोनों के चिन्ह का गुणनफल है। इसका मतलब है कि अगर ए और बी दोनों पॉजिटिव होगा तो यह पॉजिटिव, अगर दोनों नेगेटिव होगा तो यह पॉजिटिव, क्योंकि माइनस गुने माइनस क्या होगा, प्लस। यहाँ माइनस चिन्ह तभी आएगा जब दोनों में से कोई एक नेगेटिव होगा। तो देखिए क्या बोला है, पहले 20 परसेंट ज़्यादा तो ए का मान प्लस बीस, फिर पाँच परसेंट discount तो बी का मान माइनस पाँच, अब एक प्लस में एक माइनस में तो यहाँ माइनस होगा, फाइनली वैल्यू आपका कितना परसेंट आ गया, चौदह परसेंट आ गया। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर यहाँ पे हम लोग देखेंगे तेरह। यहाँ पे क्या बोला है, अपर्णा एक वस्तु पर उसके क्रयमूल्य से पचास परसेंट अधिक मूल्य अंकित करती है और लगभग दस परसेंट लाभ पाने के लिए उसे कितने परसेंट की छूट दी जानी चाहिए। देखिए क्रयमूल्य से पचास परसेंट अधिक, इसका मतलब है कि क्रयमूल्य अगर सौ रुपए है तो वह कीमत कितना अंकित करती होगी, वह कीमत अंकित करती होगी एक सौ पचास, क्रयमूल्य से पचास परसेंट अधिक, सौ से पचास परसेंट अधिक यानी कितना, एक सौ पचास। अगर वस्तु का यह क्या है, यह वस्तु का क्रयमूल्य है, यह क्या है, यह वस्तु का एमआरपी है। अब आगे चलिए, आगे क्या बोला है, लगभग 10 प्रतिशत लाभ प्राप्त करने के लिए, अब 10 परसेंट लाभ चाहिए तो 10 परसेंट लाभ यानी कि क्रय मूल्य से 10 परसेंट ज़्यादा में, यानी कि 110 रुपया चाहिए। 10 परसेंट लाभ चाहिए यानी कि कितना रुपया चाहिए इसको, 110 रुपया चाहिए, चूंकि वस्तु इसका 100 का है, तो कितने परसेंट छूट दे, तो एमआरपी तो यह रखे हुए 150, इसको बेचना पड़ेगा 110 में, तभी तो इसको दस परसेंट का लाभ होगा। तो कितने प्रतिशत discount, तो देखिए 150 का वस्तु 110 में, यानी कि 40 का discount कितना पे, 150 पे। प्रतिशत के लिए हम क्या करेंगे, गुना करेंगे 100 से, सोल्व करिए, आंसर आपका आ जाएगा। 50 से काटिए 50 दूना 100 और 50 से काटिए 50 दिया 150, अस्सी बट्टा तीन, ठीक है, कितना आ रहा है आपका अस्सी बट्टा तीन। अस्सी में अगर आप तीन से भाग करते हैं तो क्या वैल्यू आएगा, तीन दूना छः है, दो बीस हो जाएगा, तीन छक्के अठारह, तीन छक्के अठारह, छब्बीस दशमलव छः छः प्रतिशत, यानी इसके जो करीब वाला ऑप्शन है उसको हम लोग चुनेंगे सत्ताईस प्रतिशत। यही क्या होगा आपका इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए तो यह था आखिरी क्वेश्चन, आज के लिए इतना ही। फिर से मुलाकात होगी अगले वीडियो में कुछ नए concept के साथ। Thank you, जय हिंद।